गेहूँ की उपज उसमें निकलने वाले कल्लों और कल्लों में जो बालियाँ आती हैं और बालियों में जो दाने बनते हैं उस पर निर्भर करती है। अगर गेहूँ से अच्छे कल्ले निकलते हैं और अच्छी बालियाँ बनती हैं तो उपज भी बहुत अच्छी होगी। तो गेहूँ की प्रारंभिक अवस्था में कल्लों का अच्छी संख्या में निकलना बहुत जरूरी है और अगर कल्ले कम निकलते हैं तो निश्चित रूप से उपज भी कम हो जाती है। तो हम ऐसे क्या उपाय करें, ऐसी कौन सी हम प्रैक्टिसेस अपनाएँ जिससे कि गेहूँ में कल्ले अच्छी संख्या में निकलें ताकि हमें गेहूँ से भरपूर उत्पादन मिले। तो देखिए, जो कल्ले निकलते हैं वो फसल की एक अवस्था होती है और इस अवस्था में फसल को कोई स्ट्रेस, मतलब किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, चाहे वो जल की हो, चाहे वो पोषक तत्वों की हो, बीमारी की हो। और उस कल्ले के निकलने के लिए जो भूमि की दशा है वो भी बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो आज मैं इसी पे चर्चा करूँगा कि कैसे हम ऐसी परिस्थितियाँ करें, हम ऐसी कौन सी प्रैक्टिसेस करें जिससे कि गेहूँ में अच्छे कल्ले निकलें। तो पहले मैं समझना जरूरी है कि कल्ले निकलते कहाँ से हैं और कब निकलते हैं। तो इसको समझना बहुत जरूरी है, इसके बिना समझे हम चीजों को आगे नहीं समझ सकते। ये मान लीजिए कि ये जमीन में हमने गेहूँ का बीज बोया है और ये गेहूँ का जो बीज हम बोते हैं वो जनरली चार से पाँच सेंटीमीटर की गहराई पर बोते हैं। मान लीजिए ये हमने बीज बोया है। अब इसका जब अंकुरण होगा तो इसकी जड़ निकलती है, इसको हम सेमिनल रूट्स कहते हैं, और इसी के साथ ही ये पत्तियाँ इस तरह से गेहूँ की निकलनी शुरू हो जाती हैं। और बुआई के 20 से 25 दिन बाद यहाँ पे बीच में, मतलब जमीन से 2 से 3 सेंटीमीटर की गहराई पर, ये कह सकते हैं जमीन से और, और बीज के बीच की दूरी पर, ये यहाँ से फूलना शुरू हो जाता है और यह फूलने से यहीं से कल्ले निकलते हैं और यहीं से जो है जड़ें निकलती हैं। इसी पॉइंट को, इस जगह को हम कहते हैं क्राउन रूट। तो इसको मैं पहले भी एक वीडियो बना के समझा चुका हूं, आप उसको देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके कृषि किसान में, क्राउन रूट। तो ये CRI stage कहलाती है, C R I crown root initiation stage, और ये इस स्टेज पर ही कल्ले निकलते हैं। तो इसका मतलब ये है कि अगर हमारी CRI stage अच्छी है और यहाँ पे कोई समस्या नहीं आ रही है फसल को, तो कल्ले बहुत अच्छे निकलेंगे और जड़ें भी यहाँ से परमानेंट रूट जो है वो यहीं से निकलती हैं। तो ये स्टेज बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्या हम ऐसा करें कि कल्ले बहुत अच्छे निकले? तो इसको हम दो भागों में बांट सकते हैं कि ऐसा हम क्या करें, एक हम बुआई से पहले कौन सी व्यवस्था बना के रखें और मतलब बुआई करते समय किस बातों का ध्यान रखें और दूसरा हम कह सकते हैं बुआई के बाद हम क्या करें। तो बहुत आ, समस्या ऐसी आती है कि हमें पता नहीं चलता और बुआई के बाद हम आ, देखते हैं कल्ले कम निकल रहे हैं। तो हम पहले से ही कुछ इस तरह की प्रैक्टिसेस करें कि कल्ले ज़्यादा निकले। तो देखिए बुआई से पहले आपको जो ध्यान रखना है वो ये रखना है कि आपका जो गेहूँ का बीज ले रहे हैं बहुत पुराना नहीं होना चाहिए। अगर पुराना बीज होता है तो क्या होगा, उसका अंकुरण कम होगा, पौधा कमज़ोर रहेगा। जब पौधा कमज़ोर रहेगा तो क्राउन जो रूट है वो कम आएँगी, ये जो ग्रोइंग पॉइंट है ये कमज़ोर रहेगा, उससे कल्ले का निकलेंगे, कम निकलेंगे। तो आपको सबसे पहले ध्यान रखना है बीज का, बीज आपका अच्छा होना चाहिए। बहुत से किसान ऐसा करते हैं कि ब्रीडर सीड बोते हैं और उसका एफ वन सीड अगले सीजन के लिए रख लेते हैं, लेकिन स्टोर करते समय वो ध्यान नहीं देते कि बीज से उस कि उसमें बहुत ज्यादा तापमान में रख दिया या नमी आ गई बीज के अंदर, तो अंकुरण क्षमता उसकी कम हो जाती है। तो ऐसा बीज कमजोर पड़ जाता है, फिर कल्ले कम निकलते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि हर बार आप अच्छा नया फ्रेश बीज खरीदें, और अगर आप एफ वन यूज कर रहे हैं, मान लीजिए आपसे उससे पहले आपने ब्रीडर सीड लगाया है, तो इसको स्टोर जो है, भंडारण जो है अच्छी प्रकार से करें ताकि उसकी अंकुरण क्षमता पर कोई प्रभाव ना पड़े। तो बीज का अच्छा होना बहुत जरूरी है। दूसरा यह है कि जो बीज की जो गहराई है, आप किस गहराई पर बो रहे हैं, जो डेप्थ ऑफ सोइंग हम जिसे कह सकते हैं वो इंपॉर्टेंट है। तो जैसे मैंने भी बताया कि जो गेहूँ का जो अच्छी जो ऑप्टिमम है वो पांच सेंटीमीटर है। मान लीजिए आप उसको आठ दस सेंटीमीटर पर बीज को बो देते हैं, कूड़ बहुत गहरी खुल गई है, और ऐसा होता है कि रोटावेटर चलाने के बाद जब हम कूड़ खोलते हैं तो गहरी खुल जाती है, और मान लीजिए बीज यहाँ पे आ गया, वो बीज अगर यहाँ पे आ गया तो आप सोचिए अंकुरण ऊपर तक जाएगा और क्राउन रूट से जो कल्ले वो फिर कम निकलेंगे। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, इसको आप समझ सकते हैं ऐसे कि मान लीजिए बीज यहाँ पे है, तो अब क्या है, देखिए यहाँ से निकलेगा, अब इसको अंकुरण होने में बहुत समय लगेगा, और ये जो कल्ले जहाँ से निकलते हैं जमीन के अंदर बहुत नीचे रह जाएँगे। तो जब यहाँ से नीचे रह जाएँगे तो कल्ले बहुत कम ही निकल पाएँगे, कुछ कल्ले नीचे ही रह जाएँगे। तो बीज आपको बहुत गहरा नहीं बोना है। दूसरी स्थिति यह हो सकती है कि आप बीज की कम गहराई रखें, दो से तीन सेंटीमीटर पे बोएँ। तो मान लीजिए अब बीज यहाँ पे है, दो से तीन सेंटीमीटर पे बोया है, अब यहाँ से रूट निकलेगी, ये ऊपर को निकलेगा, तो क्राउन जो रूट है वो बहुत जमीन के बहुत पास आ जाएगा। अब यहाँ से कल्ले निकलने शुरू हो जाएँगे। तो अब देख रहे हैं अगर बीज की गहराई कम है तो ये क्राउन रूट जमीन के बहुत पास आ गया है। अब यहाँ जब बहुत पास आएगा तो भी कल्ले निकलेंगे, क्योंकि यहाँ तापमान का प्रभाव पड़ेगा, हो सकता है कोई कंपैक्शन से ये खत्म हो जाए। तो ये जो क्राउन रूट है ये दो से तीन सेंटीमीटर नीचे होना चाहिए। गहरे बीज में बहुत नीचे चला जाता है और जब उथला बीज बोते हैं तो ऊपर जमीन के पास आ जाता है, तो भी ये नुकसान हो जाता है। तो आपको बीज की गहराई पांच सेंटीमीटर तक रखनी है, ना इससे कम रखनी है ना इससे ज्यादा रखनी है। दूसरा ये हो सकता है, ये आपको ध्यान रखना है गहराई का। फिर खेत की तैयारी का आपको ध्यान रखना है कि अगर खेत कॉम्पैक्ट है अगर मान लीजिए भूमि कंपैक्ट है, ठोस ज़मीन है, तो अब देखिए इसको ऊपर आने में बड़ी समस्या आएगी, जर्मिनेशन होने में, अंकुरण होने में, कल्ले निकलने में दिक्कत आएगी, ज़मीन बहुत ठोस हो गई है। तो आपको सॉइल को ठोस होने से बचाना है, तो जुताई आपको ठीक ठाक करनी है, बहुत ज्यादा जुताई नहीं करनी, बहुत कम भी नहीं करनी, ठीक जुताई इसलिए रखनी है कि इसमें जो है कंपैक्शन ना हो सॉइल में। तो ये खेत आप अच्छी प्रकार से तैयार करें, और अगर खेत भारी मिट्टी का है तो थोड़ा सा आपको भुरभुरा करना पड़ेगा और उसमें आप जैवांश पदार्थ मिलाएँ ताकि मिट्टी भुरभुरी बनी रहे, ताकि इसमें कंपैक्शन ना हो। तो आपको कंपैक्शन रोकना है, तो खेत को अच्छी प्रकार से तैयार करना है। तो बीज का आपको ध्यान रखना है, बीज की गहराई का ध्यान रखना है, खेत की तैयारी का ध्यान रखना है, कंपैक्शन ना होने पाए। चौथा है समय से आपको बुआई करनी है। मान लीजिए आप बहुत बुआई देर से करते हैं, 15-20 दिसंबर में करते हैं, तो उसमें ठंड बढ़ जाती है और ठंड के कारण क्या होगा, किसी भी फसल की पर प्रभाव बुरा पड़ता है अगर लो टेम्परेचर हो जाए तो। एक तो क्या है, अंकुरण देर से होगा, दूसरा CRI stage देर से आती है, 25 से 30 दिन पे आती है, तापमान कम हो जाता है, तो आपको बुआई समय से करनी है। बहुत देर से बुआई करेंगे तो कल्ले नहीं निकलेंगे, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तापमान बहुत कम हो गया तो इसकी अंकुरण क्षमता पर कल्ले निकलने में प्रभाव पड़ता है। और जो दूसरा कारण है कि हम बीज दर बहुत ज्यादा रख देते हैं। जो सामान्यतः बीज दर है वो 100 किलोग्राम प्रति हेक्टर है, मतलब 40 किलोग्राम प्रति एकड़ बीज की है। बहुत किसान उसको 150 और 170, 180 किलोग्राम प्रति हेक्टर तक लगा रहे हैं। जब बीज बहुत ज्यादा हो जाएगा तो आप सोचिए, जब बीज बहुत ज्यादा हमने पास पास लगा दिया है, बीज इसका मतलब पास पास जाएगा, तो इसकी जो जड़ें निकलेंगी सब आपस में फंस जाएँगी जमीन के नीचे। यहाँ हमने बोया है तो जैसी कल्ले तो ऊपर को निकलेगा, लेकिन ये आपस की जड़ें फंस गई हैं। जब ये जड़ें फंस जाएँगी तो इसकी जो ये यहाँ से क्राउन बनेगा इस पर भी इसका बुरा बुरा प्रभाव पड़ता है। तो बीज दर बहुत ज्यादा नहीं रखनी है। आप ये सोचेंगे बीज दर हम ज्यादा करेंगे तो कल्ले ज्यादा निकलेंगे, नहीं, ऐसा नहीं होता है। बीज दर रखने पर कल्ले कम निकलते हैं क्योंकि इनमें आपस में ही कंपटीशन हो जाता है, पौधे के बीच में जड़ें फंसती हैं, पौधे आपस में कम्पीट करते हैं। तो बीज दर आपका आपको ध्यान रखना है। बीज दर आपको सामान्यतः 100 किलोग्राम प्रति हेक्टर रखना है। अगर देर से बुआई कर रहे हैं तो ऐसी स्थिति में चूँकि अंकुरण कम होता है, जमाव कम होता है, कल्ले कम निकलते हैं, उस स्थिति में आप बीज दर बढ़ा सकते हैं, 125 किलोग्राम प्रति हेक्टर रख सकते हैं। लेकिन समय से बुआई कीजिए, गहराई से रखिए, अच्छा बीज रखिए, खेत अच्छे प्रकार से तैयार कीजिए, तो ये आपकी CRI stage अच्छी आएगी और कल्ले भी निकलेंगे। कुल मिला के हमें इसी बात पर ध्यान रखना है कि हमारी CRI stage अच्छी हो और उसमें जहाँ से कल्ले निकलते हैं जमीन के नीचे रहता है, ये जमीन हमारी अच्छी बनी रहनी चाहिए। तो ये बात हमारी बुआई से पहले की है। अब हम ध्यान दें बुआई के बाद हम क्या कर सकते हैं। मान लीजिए हमसे कुछ गलतियाँ हो गई, अब हमने गेहूँ बो दिया, हम चाहते हैं कि पौधा अंकुरण तो हो गया लेकिन कल्ले अच्छे निकले। तो देखिए कल्ले अच्छे निकलेंगे तभी जब ये crown root initiation CRI stage आएगी। तो इस स्थिति में CRI stage पे आपको सिंचाई जरूर करनी है। सीआरआई स्टेज में आपको सिंचाई करनी है। इस पे मैं पहले भी एक वीडियो बना चुका हूँ, आप उसको देख सकते हैं कि CRI stage पे सिंचाई करना क्यों ज़रूरी है। तो इसमें क्या है, नमी अच्छी मिलेगी तो कल्ले अच्छे निकलेंगे, लेकिन आपको सिंचाई बहुत गहरी नहीं करनी है। बहुत गहरी सिंचाई करेंगे तो पानी भर जाएगा, गेहूँ पीला पड़ जाएगा और फिर कल्ले कम निकलेंगे। तो गेहूँ पीला नहीं पड़ना चाहिए। इस पे भी मैं एक वीडियो बना चुका हूं कि पहली सिंचाई के बाद गेहूं पीला क्यों पड़ जाता है और क्या हम, कैसे हम उससे बच सकते हैं, उस वीडियो को भी आप देखिए। अगर आप गहरा पानी लगाएंगे, पानी अंदर बना रहेगा, नमी बहुत ज्यादा हो जाएगी, वायु नहीं रहेगी, ऑक्सीजन नहीं रहेगी, ये श्वसन नहीं कर पाएगा, तो गेहूं पीला पड़ेगा, तो निश्चित रूप से कल्ले भी क्या निकलेंगे, कम निकलेंगे। तो सिंचाई में हमें दो बातों का ध्यान रखना है। पहला तो सिंचाई आपको CRI stage पर करनी है, जो 20 से 25 दिन बाद आ जाती है बुआई के। अगर हमने समय से बुआई करी है तो 20 से 25 दिन बाद आएगी, और अगर देर से बुआई की तो 25 से 30 दिन बाद आएगी। पांच दिन, करीब एक हफ्ता लेट हो जाती है, पांच से सात दिन लेट हो जाती है। दूसरा है ये, यही ऐसी स्थिति है जब नाइट्रोजन की बहुत ज्यादा जरूरत है, तो नाइट्रोजन आपको देना है। इस समय CRI stage पे आप नाइट्रोजन दीजिए और एक तिहाई नाइट्रोजन आप CRI stage पे दे दीजिए, सिंचाई के बाद दे दीजिए। या आप ऐसा कर सकते हैं कि आप पहले यूरिया डाल दें फिर सिंचाई कर दें, लेकिन बिल्कुल निश्चित होना चाहिए कि हम यूरिया डालेंगे सिंचाई कर देंगे। अगर देर हो गई तो पौधों को जलने का डर हो सकता है, या अगर ऐसी स्थिति नहीं हो रही है तो सिंचाई करने के बाद आप यूरिया दे दीजिए, उससे पौधों को नाइट्रोजन मिलेगी तो कल्ले ज्यादा अच्छे निकलेंगे। तो आपको क्या रखना है ध्यान, सिंचाई का रखना है और नाइट्रोजन का देना है, जो आपको यूरिया के माध्यम से देनी है। तो CRI stage पे ही आपको सिंचाई और नाइट्रोजन दोनों देने हैं। कितनी नाइट्रोजन देनी है, लगभग आपको एक तिहाई नाइट्रोजन देनी है। यहाँ एक बात छूट गई है कि बुआई से पहले हमें एनपीके पूरा देना है। एनपीके जितनी रिकमेंडेशन मात्रा है हमें उतना पूरा देना है। नाइट्रोजन पूरी शूट ग्रोथ करता है, फास्फोरस रूट ग्रोथ बनाता है, पोटेशियम सारे न्यूट्रिएंट के काम को बढ़ाता है। तो आपको एनपीके जितनी संस्तुत मात्रा उतनी देनी है। इस पर मैं एक वीडियो बना चुका हूं, आप उसको देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके, गेहूं के लिए कितना एनपीके चाहिए। तो बुआई के समय आप एक तिहाई नाइट्रोजन दे दीजिए और पूरा फास्फोरस और पोटेशियम कूण में ही दीजिए, बुआई के समय मिट्टी में दबा दीजिए। ऊपर से जो आप फास्फोरस देते हैं, पोटेशियम देते हैं, उसका बहुत ज्यादा प्रभाव नहीं आता है। फास्फोरस का तो बहुत प्रभाव आता ही नहीं है, पोटेशियम का हल्का सा प्रभाव आता है। तो इसलिए आपको जो फास्फोरस और पोटेशियम देना है वो आपको बुआई के समय देना है, पूरा पूरा फास्फोरस पोटेशियम बुआई के समय दें, तभी इसकी अच्छी जड़ निकलेगी, तभी आप अच्छे कल्ले निकलेंगे। अगर आप फास्फोरस एसएसपी डीएपी खड़ी फसल में देते हैं तो फास्फोरस का कोई लाभ नहीं मिलता खड़ी फसल में ऊपर से देने पे। पोटेशियम अगर आप एमपी के माध्यम से देते हैं, सिंचाई करते हैं तो थोड़ा बहुत लाभ मिल सकता है, लेकिन उतना लाभ नहीं मिलेगा। इसलिए आप एक तिहाई नाइट्रोजन और पूरा फास्फोरस पोटेशियम बुआई के समय दें और एक तिहाई नाइट्रोजन जो है आप सिंचाई जब CRI stage पे कर रहे हैं तब दें, और बाकी जो एक तिहाई नाइट्रोजन बची, देखिए एक तिहाई तो आपने यहां दे दी, एक तिहाई यहां दे दी नाइट्रोजन, जब एक तिहाई बची वो दूसरी सिंचाई के समय दें तो कल्लों की बढ़वार अच्छी होगी, तो आपके कल्ले अच्छे निकलेंगे, बढ़वार अच्छी होगी, उपज भी अच्छी होगी। तो आप ये दो तीन बातों का ध्यान रखेंगे।
मुख्यतः बुआई से पहले, बुआई के समय हमें क्या करना है और बुआई के बाद हमें क्या करना है तो कल्ले अच्छे निकलेंगे और उपज भी अच्छी होगी, बालियां अच्छी बनेंगी। C R I stage, crown root initiation stage बहुत महत्वपूर्ण अवस्था होती है गेहूं की, और अगर इस अवस्था में पानी ना मिले, हम नाइट्रोजन ना दें तो बहुत ज़्यादा पैदावार में नुकसान होता है। इसलिए आप इस स्टेज पे ध्यान रखिए और इसी समय सिंचाई कीजिए और नाइट्रोजन दीजिए। अगर ये हम कर लेते हैं तो कल्ले तो अच्छे निकलेंगे, बालियां मजबूत बनती हैं, दाना अच्छा बनता है, उपज अच्छी मिलती है। इसी प्रकार की चर्चा के लिए आप कृषि किसान प्लेलिस्ट को देख सकते हैं, उसमें मैं हिंदी में चर्चा करता हूं। और मेरा यही प्रयास है कि किसानों तक सही जानकारी पहुंचे, प्रमाणिक जानकारी पहुंचे, वैज्ञानिक कारण उनको पता हो कि ऐसा क्यों होता है। इसके लिए आप लेक्चर्स को देखते रहिए और लोगों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी इसका लाभ मिले। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।